H R T C कर्मचारियों के वेतन में देरी के चलते सरकार की खूब किरकिरी हो रही है। H R T C कर्मियों ने सरकार पर सौतेला व्यवहार करने का आरोप लगाया है। इस बीच himachal pradesh के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का बयान सामने आया है। सुक्खू ने कहा कि जल्द ही H R T C के कर्मचारियों को वेतन मिलेगा। मुख्यमंत्री ने ये भी कहा कि H R T C के कर्मचारी निगम के तहत आते हैं, जबकि सरकार के तहत आने वाला कोई भी ऐसा कर्मचारी नहीं है जिसका वेतन अब तक नहीं दिया गया है। H R T C के कर्मचारियों को हर महीने की पंद्रह तारीख के बाद ही तनख्वाह मिलती है। जल्द ही इस महीने की तनख्वाह भी दे दी जाएगी। ऐसे में कर्मचारियों को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। क्या बोले सीएम सुक्खू, सुनिए विस्तार से।
आरटीसी के आज सुबह भी उन्होंने कहा है कि नहीं मिली है, तो किस तरह से
वो H R T C की सैलरी हमेशा सतारह जून सतारह अठारह तारीख को ही मिलती है।
वो खुद कह रहे हैं कि एक तारीख को मिलती है, नहीं मिली है, चौदह तारीख को मिली।
नहीं, हाँ तो खुद कह रहे तो सतारह चौदह तारीख को मिली, आजकल में मिल जाएगी। H R T C का भारतीय जनता पार्टी ने पिछले तीन साल से ओवर टाइम नहीं दिया था, नाइट नहीं दी थी। मैंने उनकी ओवर टाइम और नाइट की आधी पेमेंट कर दी है और आधी हम वो करने जा रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी से पूछा जाना चाहिए ना कि वो आ, तीन साल से उनके नाइट और ओवर टाइम क्यों नहीं दिया दिया गया। और जो सैलरी की बात है, मेरे समय से नहीं है, हमें तो अभी छः महीने हुए सरकार में आए, हम तो जो व्यवस्था बिगड़ी हुई है उसको ठीक कर रहे हैं। लेकिन ये दृष्टिकोण अपनाना कि हम पर दोष लगाना गलत बात है। आज तो दिल्ली के पत्रकार H R T C की सैलरी के बारे में पूछ रहे हैं, मुझे तो समझ ही नहीं आया कि वो दिल्ली के बड़े बड़े, आप लोगों ने नहीं सवाल पूछा, आपने जो राज्य से वो आगे हमसे पूछ रहे हैं कि आप बताइए कि H R T C की सैलरी क्यों नहीं दी। तो ये चीजें कहना गलत बात है। himachal राज्य अपने पैरों पर खड़ा होगा। अगले पाँच साल में, चार साल में हम अपनी अर्थव्यवस्था को पटरी पर लाएंगे और दस साल में himachal pradesh को हिंदुस्तान का सबसे समृद्धशाली और अमीर राज्य बनाएंगे। ये जो सैलरी है ये कारपोरेशन की है। अभी सचिवालय में खड़े किसी सरकारी कर्मचारी के पास जाके इंटरव्यू तो लीजिए कि आपको सैलरी मिल रही नहीं मिल रही। पर एक प्रकार से सरकार को बदनाम करने की कोशिश एक साजिश के तहत हो रही है। और सिर्फ एक सरकारी कर्मचारी जहां सिर्फ दस पंद्रह हजार एम्प्लॉयज है, himachal में तकरीबन दो लाख सरकारी एम्प्लॉयज है, तो सरकारी कर्मचारी की जो H R T C की सैलरी है वो चौदह पंद्रह जन तारीख को ही मिलती है।
बीजेपी का आरोप है कि रिस्पॉन्सिबल।
क्या लगता है आपको, कौन लोग हो सकते हैं जो ये साजिश?
पता नहीं कुछ लोगों को दिल्ली से सुबह सुबह फोन आ गया, मुझे फोन आ गया कि इनकी सैलरी नहीं मिल रही। अरे प्रदेश में और कार्य हो रहे हैं और कोई ऐसी घटना घटी जैसे ये, तो काफी लोग दिल्ली से पत्रकार पूछ रहे हैं कि सैलरी नहीं मिल रही, पता नहीं किस किसके तहत। आज तक तो सवाल नहीं, पिछले महीने भी उनको पंद्रह तारीख को सैलरी मिल रही, इस महीने भी पंद्रह तारीख को सैलरी मिल रही, पिछले दस साल से पंद्रह तारीख से सैलरी मिल रही है। पर आज पता नहीं मुझे क्या, मुझे खुद भी नहीं समझ आया कि क्यों ऐसी बात है।
himachal और देश दुनिया से जुड़ी हर बड़ी अपडेट के लिए बने रहिए E W N twenty four news choice of Himachal के साथ।